मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ भारत के चुनाव आयोग पर पक्षपात का आरोप लगा रहा हूं। एक मिनट, ये हम नहीं कह रहे हैं, ये कहा था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जब वो प्रधानमंत्री नहीं थे।
लेकिन Election Commission पिछले तीन चरण में बुरी तरह विफल गया है और मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ भारत के Election Commission पर पक्षपात का आरोप लगा रहा हूं।
आपने प्रधानमंत्री को सुना, अब कुछ जरूरी तथ्य भी जान लीजिए। 2019 के बाद से तीन विपक्षी दलों ने आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन के आरोप लगाते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ भारत के चुनाव आयोग में कम से कम 27 शिकायतें दर्ज कराई हैं। इनमें नफरत फैलाने वाले भाषण, वोट मांगने के लिए सेना का इस्तेमाल, धर्म के नाम पर वोट मांगना और प्रधानमंत्री की चुनावी रैलियों के भाषण तैयार करने में सरकारी मंत्रालयों का इस्तेमाल करने के आरोप शामिल हैं। ये सभी Model Code of Conduct के खिलाफ हैं और अभी तक इनमें से किसी भी मामले में चुनाव आयोग ने कोई कार्रवाई नहीं की है। चुनाव आयोग ने पहली बार 25 अप्रैल को बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड्डा को पीएम मोदी के भाषण पर नोटिस जारी किया। हालांकि नोटिस में कहीं भी चुनाव आयोग ने प्रधानमंत्री के नाम का जिक्र नहीं किया। ये नोटिस प्रधानमंत्री के राजस्थान में दिए गए भाषण के बाद दिया गया, जिसमें पीएम मोदी ने कहा था कि अगर कांग्रेस सत्ता में आई तो महिलाओं और आदिवासियों की संपत्ति घुसपैठियों और ज्यादा बच्चों वालों में बांट देगी। राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे के बयानों पर इसी तरह एक नोटिस कांग्रेस पार्टी को भी भेजा गया। लेकिन यहां गौर करने वाली बात यह है कि चुनाव आयोग पहले आचार संहिता के उल्लंघन पर उम्मीदवार को सीधा नोटिस जारी करता था, लेकिन अब वह अपनी प्रैक्टिस से हटकर राजनीतिक दलों को जवाब के लिए नोटिस दे रहा है। हालांकि चुनाव आयोग इसी तरह के आरोपों पर विपक्षी दलों के नेताओं पर कार्रवाई करता रहा है। उद्धव ठाकरे, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, अरविंद केजरीवाल और कई नेताओं को समय-समय पर नोटिस जारी किए गए हैं। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और शिवसेना यूबीटी प्रमुख उद्धव ठाकरे ने 21 अप्रैल को बताया कि उन्हें अपनी पार्टी के नए गीत जय भवानी और हिंदू शब्द हटाने के लिए चुनाव आयोग का नोटिस मिला है। आदेश का पालन करने से इनकार करते हुए उन्होंने कहा कि अगर चुनाव आयोग हमारे खिलाफ कार्रवाई करता है तो उन्हें हमें बताना होगा कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार करते हुए लोगों से जय बजरंगबली बोलने और ईवीएम का बटन दबाने को कहा था तो उसने क्या किया। कांग्रेस पार्टी ने 4 मई 2023 को कर्नाटक में चुनाव प्रचार के दौरान हनुमान का नाम लेने के लिए प्रधानमंत्री के खिलाफ आधिकारिक रूप से शिकायत दर्ज कराई थी। इसके बाद चुनाव आयोग ने नवंबर 2023 में कांग्रेस नेता राहुल गांधी को प्रधानमंत्री मोदी पर उनके बेहद अमीरों के लिए कर्ज माफी, पनौती और जेब कतरे वाले तंज को लेकर कारण बताओ नोटिस जारी किया था। इसी महीने प्रधानमंत्री पर एक अनैतिक सोशल मीडिया पोस्ट को लेकर दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को भी नोटिस जारी किया गया था। पार्टी के आधिकारिक एक्स हैंडल पर साझा किए गए पोस्ट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उद्योगपति गौतम अडानी के साथ दिखाई दे रहे थे। दावा था कि प्रधानमंत्री लोगों के लिए नहीं बल्कि उद्योगपतियों के लिए काम करते हैं। तो बड़ा सवाल यह है कि क्या विपक्षी पार्टियां अपने इस आरोप में सही हैं कि चुनाव आयोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ कार्रवाई करने में झिझक रहा है। हमने चुनाव आयोग को इस मामले में प्रतिक्रिया के लिए संपर्क किया। हालांकि 16 मार्च 2024 को चुनाव आयोग ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो कहा था वो आप सुन लीजिए।
आप पिछले आठ, दस, ग्यारह इलेक्शंस की सारे आरोप जितने हमारे पास आए हैं वो सबको एक बार पढ़िए। सबको पढ़ने के बाद सबके नोटिसेस देखिए जो हमने दिए हैं, उसमें जहां जहां कोई भी वायलेशन एस्टेब्लिश होता हो उस नोटिस के बाद जवाब आने के बाद भी हमने ऐसा नहीं है सब में कार्रवाई की है। We are very, as I said, they are kind of a moral censor which we have in the beginning issued. और जिस किसी के भी खिलाफ में अगर कहीं भी कोई केस बनेगा, howsoever high star campaigner he or she may be, we will not sit back, we will take action.
बाकी खबरों के लिए देखते रहें क्विंट और Quint Hindi.